अलो दोस्तो आज मैं आपको मॉबाइल डिवाइस के अंदर जो मेगनेटोमीटर सेंसर होता है आप उसे कमपास सेंसर भी बोल सकते हैं उसके बारे में कुछ जानकारी देने जा रहा हूं तो इस वीडियो को सुरू से लेके अंतक देखते रहे हैं आप देख रहे हैं टेक की सेंसर होता है आप उसे कमपास सेंसर भी बोल सकते हैं और होना ही चाहिए अगर कोई लेटेस्ट मॉडल है तो क्योंकि मेगनेटोमेटर या तो फिर कमपास सेंसर का बहुत सारा यूज है आपके डिवाइस के अंदर अगर आप आप आइफोन यूज करते हैं तो आपको पत यहां पर मिलती है आप देखेंगे कि रेड कलर के अंदर जो होता है वह नौर्थ का इंडिकेशन होता है सामने साउथ इस्ट वगर वेस्ट वगरा तो यह जानने के लिए बहुत जरूरी है कि आपके डिवाइस के अंदर मेगनेटोमेटर होना चाहिए क्योंकि मेगनेटो आपको सिर्फ नौर्थ और साउस ही बताएगा लेकिन उसके साथ में अगर कोई एक्स्ट्रा सेंसर हो जैसे कि जाइरोस को वगरा तो वह आपके डिवाइस की एंगुलर डायरिक्शन को आपको भी आपको इंफोर्मेशन मिल जागी क्योंकि यहां पर आप यहां पर देख नेख लिए एपल के अंदर सेंसर सेंसर का वी यूस होता है आप जब भी मैप को नेविगेशन मोड पर ठराखने के लिए आपको जो आपने जो लोकेशन का बटन है उसे दो बार टैप करना एक बार करेंगे तो आप जहां भी करन्ट लोकेशन है वहां पर मैप नेहें के होके आजाएगा फिर से आप उसे टैप करेंगे तो आप देखेंगे वहां पर एक छोटा सा compass का जो icon आजाएगा तो क्या होगा कि जैसे वह compass का icon आजाता है कि आपका जो phone होता है वह navigation mode में चला जाएगा और बाद में आप अपने phone को को अपनी कार की डेस्ट पर रख दीजिए और जैसे आप अपनी कार को नौर्थ साउथ वगेरा कोई भी डाइरेक्शन में नेविगेट करेंगे जो मैफ होता है वो पूरा उसका व्यू रोटेट होता रहेगा और जो नौर्थ है वो हमेशा नौर्थ पर ही प्राइंट आउट करता रहेगा आपको वें नौर्टिस किया होगा तो आपको पता ही होगा और दूसरा एक ऐस्पेसिफिक होता है special navigation application के अंदर वहां पे भी compass का बहुत सारा यूज होता है जब भी आप navigation application को on करते हैं और बाद में अपनी car को कोई भी direction में move करते हैं तो internally उसमें भी compass application का यूज होता है साथ में जाइदो सोप भी यूज होता है और सारे दो-तिन sensor को मिला के बाद में अपने map के अंदर आपको पूरा direction बताया जाता है और आप अपनी car को कौनसी direction में ले जाए वह पूरा indication आपको वह जो GPS बेस सिस्टम होती है उसमें मिलता है तो magnetometer है वह बहुत useful sensor है आपके mobile device के अंदर अगर आप iPhone Apple के device use कर रहे है iPhone के कोई भी model 3GS के बाद में तो सारे model के अंदर यह magnetometer या तो फिर compass sensor होता ही है लेकिन अगर आपको Android का model लेना चाहते है तो उसमें आप जरूर देखिए कि magnetometer sensor होना चाहिए कि उसकी बज़े से जो navigation वगेरा जो होता है वह बहुत efficient होता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो उसे like कर दीजिए और चैनल को subscribe नहीं किया है तो उसे भी subscribe कर दीजिए subscribe करने के बाद जो लेल का icon आता है उसे भी tap कर दीजिए तो जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा तुरंद ही आपको अपने डिवाइस में उसका push notification मिल जाएगा और आप मेरा नया वीडियो देख पाएंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद